मैं आपको यहां से सुरक्षिद ले जाने आया हूं पस आप मेरे साथ आईए सभी देवगण माताओं को देव लोग में एक आकी छोड़ हल्दी लाने चले तो गए हैं कि इन्टू ग्यात नहीं मेरा मन क्यों किसी अनिष्टिक आशनका से घेरा जा रहा है यह क्या हो रहा है किसका तुस्ता हा सही अले लुको वोन महिशी हो तो यहां आने का तुस्ता है पहते किया तुम्हें लोको इसे लोको महिशा सूर कीजैं! करना तुम्हार यहां आने का तुस्ता हस कआसे किया तुर जाओ जहां से आये हो अनने ता तमहारा वत कर देंगे भत तो अलश्य होगा जित तुम्हारा मिले तुआदा बही शाव सूर्की कीशा। अचाओ मेरे बार्ग से। कहा था मैने मुझे मत रोको, क्यूकि मुझे यहां प्रवेश करने से कौई नहीं रोक सकता। कौन है ये भयांकर महिमिश? असुरों ने हम पर आक्रमन कर दिया हम या सुरक्षित नहीं है करना है । तीवियोख, अब यहाँसे निकलना होगा ऐसले नहीं है इसे नहीं होगा इसलिए नहीं अरक्ले तर्मन कर दिया करा इसलिए अभ्या कर में और आप दूना जया तीवियोख, कि यहाँसे निकाले का गए मार कुता है यहाँ प्रूश्ची कोई है यह दुष्टसूर स्वामी कहा है हाँ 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 मैं महीश, सपकाईश हाँ अधी सुन्दर देवी, तुम तो अधी सुन्दर हो अब जान लो मेरा भी परिचय यहाँ का नया स्वामी हुमै वहांतम मसर, महिशासर, महिशासर, महिशासर रसम, जुमबा, आगे स्वामी मेरी असुर सेना को पहचाओ मेरा संदेश कोई भी नहीं कर सकेगा मेरे भवन में प्रवेश बिना पाए मेरा आदेश दुस्ता हसी, असुर क्या तुम्हें ग्याद नहीं हम कौन है मैं देव राजिंदर की पत्नी सची हूँ जब मेरे स्वामी लोटेंगे, तब तुम्हें कठोर से कठोर दंड देंगे मिथ्या वचन, मत कहो देवी सत्य स्वीकारो अब ये है मेरा भवन अब मैं हूँ यहां का स्वामी देवा, कहां रख सके तुम सभी को मुझसे सुरक्षित इसलिए उन्हें तो होना ही होगा तुम्हारे सानिध्य से बंचे मेरी सेवा करोगी अब तुम सभी मिलकर मैं तो स्वामी हूँ अब तुम्हारा मैं महीश, सभी का इश अन्यवाद करता हूँ मैं देवराज का जो अपने ठवन से दूर गए है कहीं असुरक्षित छोड़ गए मेरे लिए इतनी सुन्दर सुन्दर देविया बस, बहुत हुआ असुर रसम ध्यान से अभी तो मात्र प्रारंभ हुआ है हमारा आनंद अभी ही भेलाओगे इतना आदंक तो फिर क्या करोगे जब आएगा अंद ना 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 थीरे थीरे स्वतह मंद पर जाएगा इन देवियों का स्वन जब ग्यात होगा इन्हें कि कितना फर्वान है इनका आसर महिशासार बंदी बना लो इन सभी को मन रंजन तो बाद में भी होता रहेगा स्वाम स्वाम कहां है आप शीगर आईए मुप्त कराईए हमें देवियों अब हाल्दी कुमकुमुद्सव संपन हो चुका होगा और देवियां हमारी प्रतिक्षा कर रही होंगी हमें शीगर लोटना चाहिए स्वाम यह यह क्या हो रहा है वहां पर देवगंज साफधान प्रतित होता है किसी दुष्ट चसुर ने अंद्र लोग पर आकरमन किया यह रुख जओ तुम लोग भीतर नहीं जा सकते मुर्क तुम्हे क्यात भी है तुम कहां और किसके समख खड़े हो देवराज इंद्र हु मैं और यह मेरा भवन है अट जाओ मेरे मार्क से देवराज इंद्रा देवराज इंद्रा कौन हो तुम और यहां क्या करने आय हो इतने उचे स्वर में क्यों बोल रहे हो तेवराज इंद्र पुर्क मेरे भवन पर अपने अधिकास तापित करने की उद्ड़ता की है तुमने और मुझ से पूछ रहे हो कि मैं उचे स्वर में क्यों बोल रहा हूँ ना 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 मेरी द्रिष्टी से देखो इंद्रदेर और जान लो हीतर और पाहर का अंतर मैं यहां हूँ और विवाश हो तुम वहां रुखने पर जैसे कि कोई साधारन सन्यर और ध्यान से सुनो इंद्रदेर अब तुम नहीं मैं महीश सबका हीश हूँ स्वर्क लोग का अधिपती अधिपती वहां का मज़र महिशासा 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 महिचत प्रiledग महीश तो मैं भूदे विध strict महिशास आप, जब धिया! स्वामी! स्वामी! एर शाहता. एर शाहता. शामी? सागड? सागता. स्वामी! प्रहार के समान लगता है ने इंडरुदेव को प्रहार के समान लगता है ने इंडरुदेव सभी का इश मैं महीश तुम सभी देवताओं को मिठाने के बाद एक एक कर भरूंगा तुम्हारी बतनियों का जीवन प्रणाम महादेथ प्रभू हमारी सहायता कीजे प्रभू क्या हुआ अंगर देव मुझसे कैसी सहायता चाहिए प्रभू स्वर्ग लोग महासंकट में है उस तुष्ट महिशाजूर में उसने हमारी पतनियों और देवियों को पंदी बना लिया है स्वर्ग लोग का अधिपदी बन बैठा है प्रभू हमें उसे रोकना होगा उस पर आख्रमन करना होगा महिशासूर प्रणाम पिताश्री प्रणाम देवराज प्रणाम सूर्यदेव हाँ गणेची वो तुष्ट महिशासूर हमारी पतनियों का वद्ध करने वाला है हमें कुछ भी करूसे रोकना होगा रमभूत्र महिशासूर का जन्द मेरे वर्दान से हुआ था मैं तुम्हें एक पुत्र का वर्दान देता हम यदि तुम्हारा पुत्र प्रियास करेगा तो अपने लिए मुद्ध के वर्दान प्राप्त कर सकेगा और पिर जब रमभू का वद हुआ तो उसके पुत्र महिशसुर में ब्रहम देव का पठोर तब किया और उनसे वर्दान प्राप्त किया और अजे बन देया क्योंकि उसे प्राप्त वर्दान के अनुसार मनश, पश्यू, यक्ष, किन्नर और देव उसका कोई अंत नहीं कर सकता मेरे इस रूप के पीछे बहुत ही बड़ा उद्देश है कदाचित यही वो संकट है जिसे दूर करने के लिए मा ने रिशी पुत्री कात्याईने की रूप में अफ्तार लिया है मुझे पिताश्री और देवताओं को रिश्री पुत्री कात्याईनी की विशन में बताना चाहिए ओ दुष्ट रसूर महिशासूर कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो मैं अपनी समस्क देव सेना के साथ उस पर आकरम नवाश्री करूँगा किन्तु इस से समस्या का समाधान नहीं निकलेगा इंदर देव पुत्र गणेश तुम प्रथम पूजी हो कहो तुम्हारा क्या सुझा है इंदर देव मेरे विचार से इस प्रकार महिशासूर पर आकरमन करना उचित नहीं तो गणेश जी आप भी भताईए हम क्या करें इंदर देव और सूरे देव को गए हुए बहुत समय बीच चुका है कहीं भीतर वो आसूर हमारी पत्नियों के साथ दुर्वेवार तो नहीं कर रहा है आप चिंता मत कीजे अगनी देव इंदर देव प्रथम बुजे गनेश जी और महादेव के पास गया है वहां से वो अवर्षे किसी शेष समाधान के साथ शीग रही लोगे सर्व प्रथम हमें सभी देवियों को सुरक्षित करना होगा महिशा सूर से उन्हें मुक्त कराना होगा किन्तो गरेंशी कैसे महिशा सूर ने तो पग पग पर प्रहरी खड़े कर रखे और यदि हमने कुछ भी करने का प्रयास किया तो देवियों को शती पहुंचा सकता है वो आप मुझ पर छोड़ दीजिये सूर्यदेव उसके लिए भी एक योजना है मेरे पास है महिश सबका इश ये सुक सुविधा ये भोग विलास के साधन इतनी सम्रिधी के कारण ही ये देवता इतने अलसी हो गए है किन्तु क्या अधिकार है देवताओं को इतना सुक भोगने का जिन्हुने मेरे पिता का वक्कन मेरा बच्पन मुझसे चीना और ये इन सुक सुविधाओं के साथ अनन्द मनाते रहे नस्ट करदो… नस्ट करदो इनक लाकरितियों को नस्ट करणो तो नस्ट करदो तेवननन Buddh बीते करदो मिलावेर्द विलावेर्दाओं आझाझा इस असुर से हमारी सुरक्षा के लिए कोई योजना बना रहे है। उची गरी लोटेंगे और हम सबकी रक्षा करेंगे। देवी, महिशासुर अत्यन शक्ति शाली, स्वयम ब्रह्मदेव का वर्दान प्राव्थियों से। क्योंसे कोई नहीं पराजित कर सकता। देवी, शची, अब हम क्या करेंगे। महाशक्ति जो है देवी पारवत्ति वो भी आ नहीं है। प्रतम पूझे विगन हरता शिरी गनेशी की पूझा करनी होगिया में। अब वो ही है, जो हमारी रक्षा कर सकते हैं। हमारे विगन हर सकते हैं। हाँ, आप चुक्चे रेने देशी शची। प्रणम्यं, शिर्सादेव, गोरी पुत्रं, विनायकं, वक्तावासं, स्मरे नित्यं, आयूकामार्त सिर्धै, रतमं, वक्रतुंडंच, एकदंधं, विनायकं। प्रितियं, प्रिष्णं, पिंगाक्षं, गजवत्रं, चतुर्थकं, लंबोदरं, पंचमंच, शष्टं, विकटं, वेगचा। सब्तमं विध्न राजेंद्रं, धुम्रबर्णा तथाष्टकं, नवमं भालचंद्रंच, दशमं तु विनायकं, एकादशं गणपतिं, वादशं तु गजानरं, वादशैतानि नामानी। वे संद्रय यह पठे नरहा, नाचा विध्न भयंतस्या, सर्वासित्थि करम प्रभो। प्रणाम गनेश जी, आप सभी माताओं को प्रणाम तो मुझे करना चाहिए। अब प्रारंब होना चाहिए, मनरंजन, जाओ, उन देवियों को यहाँ पुलाओ। जो अज्या महान महिशातुरा। आप सभी माताओं, चिंता मत केजिए। मैं आपको यहां से सुरक्षित ले जाने आया हूँ, पस आप मेरे साथ आईए। मेरी एक योजना है, जिससे मैं आप सभी को मुक्त करा लूँगा। आप कदाची देव सेन द्वारा महिशा सुर्पर आक्रमन की अपेक्षा कर रही थी। किन्तु इस समय बल से नहीं, बुद्धी से कारे ले नहीं उच्चित है। और वही करूँगा मैं, आईए। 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 अुर्ण जो जो जली हुआ झाली है जो जटे रखाला मिरे ला ठूल्ट एम्हा प्रोन ना सुष्थ्छा चाली हुआ झाली हुआ हाहाहाहा प्यार्द है प्यार्द है तुम्हारा छुतने का प्रयात्न कोई नहीं बच सकता हमारी द्रिष्टी थे हाहाहा हाहा हाहा संकट के समय शक्ति काम आये नाये किन्तु बुद्धि अवश्य काम आती है